आपके पिताजी का एक स्टेटमेंट देश में बार बार चर्चा हो रही है उनको पूछा गया तो ब्राब याने दिल को छोने वाला जबाब है इनके पिताजी का उन्हाने का देखे पहले देश बाद में बेटा ये बहुत बड़ी बात है जी पुस्पॉर इज़ पीज़ गोड़ी तो राजी का उनको एखे पूछा जार। पूछा टाजी कि अच एक और सिक अच का एका शार। हार अरधिश बताइए तर्द्र तेंक यू पहले तो आपने मोका दिया हमें आपसे मिलने का एंड उसके बाद क्रिकेट को लेके बहुत बढ़िया फिलिंग है यह सर बहुत अच्छा लग रहा है कि यह टूर्नमेंट हम जीते हैं और बोलिंग में मैंने पहले भी जैसे बताया कि बहुत अच्छा लगता है जब जस्ती भाई साइट से बोल डालते हैं तो बहुत जदा प्रेशर बनाकर बैट्समें पे और बैट्समें मेरे को ट्राइ करते हैं तो मेरे को विकेट्स मिलने काफी सारे और बाकी भी बोलर्स में बहुत अच्छे से गेन बाजी की है तो मैं कहूंगा उसका फल मेरे को मिलता रहा है और वही काफी मज़ा आ रहा था मेरे को विकेट्स मिल रहे थे और देश में बार बार चर्चा हो रही है उनको पूछा गया तो ब्राब याने दिल को छोने वाला जबाब है इनके पिता जी का उन्हाने का देखे पहले देश बाद में बेटा ये बहुत बड़ी बात है जी हम फ्रीच पर डिल कर भीज़ था लाक प्राब हुआ हर भी उनका अप्ट है आप अगर खुआ है इस का अगर कर बाद में अच्छा तो अपने मुखा दिया आपसे मिलने का अशके बाद आप करिकेट को लेके बहुत ब़ोत बड़िया फिलिंग एजर बहुत अच्छा लग रहा है कि यह टूर्णमेंट हम जीते हैं और बोलिंग में मैंने पहले भी जैसे बताया कि बहुत अच्छा लगता है जब जस्टी भाई साइट से बोल डालते हैं तो बहुत ज़दा प्रेशर बना कर रखते हैं बैट्समें पे और बैट्समीन में को ट्राइ करते हैं तो में को विकेट्स मिलने काफी सारे और बाकि भी बोल डेट्वानें बहुत अच्छे सी अत्यागश की है तो मैं कहूंगा उसका फॉल द मिलता रहा है एंड काफी मज़ा आ रहा था में को विकेट्स मिल रहे थे एन ग्रेलिट सारी टीम को जाता है